हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना Tense कंटिन्यू करने जा रहे हैं दोस्त। हम लोग पिछले वीडियोस में क्या पढ़े, पहले Tense का एक अलग टाइप का डेफिनेशन पढ़े, एकदम बिल्कुल नए अंदाज में, जो किसी बुक में डिफाइंड नहीं है। दूसरा क्या पढ़े हम लोग, सिंपल प्रेजेंट पढ़े, बिल्कुल अलग तरीके से पढ़े, कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं। फिर हम लोग क्या पढ़े दोस्त, फिर हम लोग Past tense पढ़े, Past tense भी खूब अच्छे से पढ़े। अब हम लोग की फ्यूचर की बारी है दोस्त, future tense पढ़ने जा रहे हैं। आपको हम पहले भी बताए हैं कि future tense as such modern English grammar में होता नहीं है, सिर्फ वहाँ पर फ्यूचर टाइम का हम लोग यूज कर लेते हैं, जिससे कि हमारा फ्यूचर का पूरा अर्थ निकल जाता है। दोस्त Tense में क्या है ना, उसका अर्थ निकलना इज वेरी इंपॉर्टेंट। अर्थ जब तक नहीं निकलेगा मजा नहीं आएगा। Tense का यूज कर रहे हैं that is okay, that is great because it is very important, लेकिन क्या है साथ में उसका अर्थ भी तो आना चाहिए। हम जो बोलना चाहते हैं उसका अर्थ नहीं आएगा फिर कोई मतलब नहीं बनता, अर्थ भी आना चाहिए। पिछले वीडियो में हम आपसे दो सवाल पूछे थे, सॉरी आई थिंक एक सवाल पूछे थे कि, अ, Past tense का कोई ऐसा सेंटेंस बताइए जो यूज तो होता है पास्ट में लेकिन अर्थ निकलता है प्रेजेंट में। चलिए हम आपको बताते हैं उसका आंसर। पहला सेंटेंस है यू हैड बेटर गो। याद होगा हम लोग ऐसा सेंटेंस यूज करते हैं, you had better go to your home. अब देखिए हैड क्या है, Past tense है ना, हैड क्या है, Past tense है, ये हमारा Past tense है, पास्ट में है ना भैया। अब इसका हिंदी क्या आता है, हिंदी समझ लेते हैं, मजा आ जाएगा। इसका हिंदी होगा अच्छा होगा कि तुम अपने घर चले जाओ। अब देखिए अच्छा होगा कि तुम अपने घर चले जाओ, अगर ऐसा कोई वाक्य बोले और ऐसा इंग्लिश में हो तो क्या लग रहा है आपको, इसका क्या अर्थ निकलता है? अच्छा होगा कि तुम अपने घर चले जाओ, मतलब यह होता है कि आप किसी को सलाह दे रहे हैं, किसी को बता रहे हैं, इसका बहुत सारा अर्थ हो सकता है। आप किसी को थ्रेट भी कर रहे हैं, इसका अर्थ निकलता है अच्छा होगा तुम यहां चले जाओ, तो एकदम सीधे चले ही जाओ, थ्रेट भी कर सकते हैं, किसी को एडवाइस भी कर सकते हैं। मान लो बारिश का समय है और बादल पूरा छाया हुआ है, आप इसको अपने बच्चे को क्या बोलेंगे, अपने स्टूडेंट को क्या बोलेंगे, बेटा अच्छा है तू घर जल्दी से भाग जा भाई, बारिश हो सकती है तू फंस जाएगा, you had better go you home, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं ना। तो इस तरह का जब भी हम लोग बात करते हैं तो ये स्ट्रक्चर होता है यू हैड बेटर गो। ठीक है, स्ट्रक्चर क्या हो जाता है हमारा, subject plus had better plus to plus V one, ये स्ट्रक्चर होता है दोस्त, इसका हम लोग यूज कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा होगा कि तुम चले जाओ, अच्छा होगा कि हम लोग पढ़ाई कर लें, अगर हम लोग नौकरी करना चाहते हैं या एक अच्छा आदमी बनना चाहते हैं तो अच्छा होगा कि पढ़ लो, बड़ा आदमी बनना है तो पढ़ लो, नहीं तो बाकी ज़िंदगी तो तुम हमसे अच्छा समझते हो, ऐसा हम लोग किसी को भी बोल देते हैं दोस्त। दूसरा जो एक सेंटेंस है, हम सेंटेंस लिख देते हैं, आप उसका अर्थ देखिएगा। Would you mind moving a bit please, क्या आपको थोड़ा बगल हटने में बुरा लगेगा। देखिए सेंटेंस कैसा है, वुड, वुड कब यूज करते हैं भैया, हमारा Past tense है ना, विल का पास्ट क्या है, वुड है। तो would you mind moving a bit please, क्या आपको थोड़ा बगल घसकने में बुरा लगेगा। आप कहां यूज करते हैं, जब हम लोग किसी जगह पर जहां पर हमको एक्स्ट्रा पोलाइटनेस की जरूरत है, एक्स्ट्रा पोलाइटनेस की जरूरत है, मतलब बहुत पोलाइट होकर बात करते हैं, सोफिस्टिकेशन हम लोग को दिखाना होता है। जैसे आप एयरपोर्ट पे हो और एक जो वहां पर लॉबी में कुर्सी लगी हुई होती है, सोफा लगा हुआ होता है, and you want to sit over there, what will you say if some people are also there? Definitely you ask the person who is sitting nearby you, क्या पूछेंगे आप कि may I have a seat please, ऐसे हम लोग पूछ सकते हैं। या फिर थोड़ा सा जगह बनाने के लिए क्या बोलेंगे, would you mind moving a bit please, क्या आप थोड़ा सा बगल घसकेंगे तो बुरा लगेगा। किसी को भी आप इतना प्यार से बोलेंगे, इतना विनम्रतापूर्वक बोलेंगे तो किसी को बुरा नहीं लगेगा, तो वो आपके लिए बैठने के लिए जगह दे देगा दोस्त। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं। इसका हिंदी क्या होगा, क्या आपको थोड़ा बगल होने में बुरा लगेगा? नहीं लगेगा। तो आप क्या बोलेंगे? नहीं लगेगा दोस्त। ठीक है, इस तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं। पास्ट का भले ही सेंटेंस हो, बट अर्थ हमेशा हम लोग को प्रेजेंट में निकल जाता है। ठीक है, ये तो खैर थोड़ा सा एक अलग टाइप का चीज़ था दोस्त। इसका हम लोग अगर हम लोग सबको यूज करते हैं, हम आपसे जो भी सवाल पूछेंगे ना, आप पूरी तरीके से यूज करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में, बट आप केवल ध्यान नहीं देते हैं। सिर्फ उस ध्यान वाला क्वेश्चन दोस्त हम पूछते हैं आपसे, आप यूज तो सब करते हैं, आपको सब आता है, बट जब हम क्वेश्चन पूछेंगे तो थोड़ा सा आपको दिक्कत हो जाएगी, इसलिए क्योंकि बहुत ही बेसिक चीज पे कोई ध्यान नहीं देता। याद है ना, जब आप क्रिकेट खेलते हैं तो आप फास्टर को खेल लेते हैं, बहुत अच्छे से खेल लेते हैं, स्पिनर को बहुत अच्छे से खेल लेते हैं, जब कोई लॉलीपॉप गेंद देता है ना तो हम लोग आउट हो जाते हैं। तो क्यों आउट हो जाते हैं दोस्त? क्यों हम लोग सिर्फ फास्ट बॉल को खेलने का आदत लगाएं? क्यों हम लोग स्पिन को खेलने का आदत है? लॉलीपॉप को क्यों ना खेलें? पता है दोस्त, अगर एग्जाम में भारी क्वेश्चन आता है ना, सब कोई बना लेता है, हल्का क्वेश्चन देते ही सब लोग पस्त हो जाते हैं। क्यों? सब लोग को दिमाग में सिर्फ ये बैठा होता है कि भारी क्वेश्चन बनाना है, भारी बनाना है, भारी बनाना है, भारी बनाना है, भारी बनाना है। अरे हल्का कौन बनाएगा? ठीक है, तो हमको एग्जाम में क्वेश्चन सेटर तो किसी भी तरह क्वेश्चन पूछ सकता है ना, हल्का या भारी कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा, तो क्या करेंगे उस समय हम? उस समय तो भैया हम लोग को तकलीफ हो जाएगी। तो आप हर तरह का चीज़ ध्यान रखेंगे। Future tense, इसको क्या बोलते हैं? भविष्य काल। ये बाकी present tense past tense की जितना लेंदी नहीं है दोस्त, ये कंपैरेटिवली थोड़ा उससे ईजियर है, हम लोग का समझना आसान है। जैसा कि हम आपको बताए थे कि फ्यूचर टाइम का आजकल हम लोग यूज़ करते हैं, future tense को Tense की गिनती से अब थोड़ा सा अलग रखा गया है। टाइम यूज़ कर लेंगे तो हमारा अर्थ निकल जाता है। पूरा होल पढ़ने का तात्पर्य ये है दोस्त कि हम लोग को उसका अर्थ आना चाहिए, फीलिंग आना चाहिए, उसका भाव आना चाहिए। ये ज़्यादा ज़रूरी है रैदर कि हम क्या यूज़ कर रहे हैं। अगर हमको फीलिंग आ रही है, ठीक है, तो हम लोग को वो यूज़ आसानी से हम लोग कर ले रहे हैं आजकल। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पढ़ेंगे simple future. Simple future, simple future का मतलब क्या हो गया दोस्त? मतलब जैसे हम लोग को प्रेजेंट पढ़े तो उसमें आदत पढ़े, पास्ट पढ़े उसमें भी आदत पढ़े, जो काम भविष्य में हम लोग को होगा, आदत जैसा होगा, मैं खेलूंगा, मैं पढ़ूंगा, मैं लिखूंगा, मैं स्कूल जाऊंगा, तो एक तरह का पैटर्न हम लोग को पता चल रहा होता है। तो हम लोग क्या समझते हैं कि वो सिंपल फ्यूचर हम लोग उसको इंडिकेट कर सकते हैं।
Shall will plus V one plus object. आ, कुछ लोग ये भी बोल सकते हैं कि अगर किसी वाक्य अंदर में गा गे गी लगा रहता है तो हम लोग समझते हैं कि वो सिंपल फ्यूचर में, ठीक है। तो आप जैसे भी आपको है आप समझ सकते हैं। हम लोग क्या लिख सकते हैं, मैं कल पटना जाऊंगा, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, I will या सेल दोनों में से कुछ भी लगा लीजिए, गो टू पटना टुमारो, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ सेल या विल दोनों में से कुछ भी लगा सकते हैं। पहले में क्या होता था कि आई और वी के साथ हम लोग को सेल लगाना होता था, बट अब हम लोग क्या है कि सेल या विल दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। अपने से गलती ना हो जाए तो what should we do, हम लोग अगर विल का यूज हमेशा कर दें तो there are very less chance कि गलती हो, ठीक है। तो हम लोग हमेशा क्या करेंगे, विल लगा लेंगे, हम लोग का हमेशा सही होता रहेगा कि हम लोग को सेल का झंझट ही भूल जाएंगे, अरे बाप रे सेल लगाना है गलती हो गई, नहीं ऐसा कुछ नहीं, दोनों में से कोई भी अब लगा सकते हैं, ठीक है। पहले ऐसा होता था बट अब ऐसा कुछ भी नहीं है। You may write this thing also, ठीक है। अब लिखते हैं फ्यूचर, फ्यूचर कंटिन्यूअस। जैसे किसी पहले क्या होता था कि रहा, रहेगा, रहेंगे, रहेगी, ऐसा रहेगा वाक्य में, तो हम लोग समझेंगे कि वो फ्यूचर कंटिन्यूअस है, मतलब कोई काम फ्यूचर में शुरू होकर फ्यूचर में ही चालू रहेगा, ठीक है। इसका ये मतलब निकलता है, फ्यूचर में शुरू होना है और फ्यूचर में ही कंटिन्यू रहना है। जैसे कि वह पढ़ता रहेगा, वह खेलता रहेगा, वह जाता रहेगा, ठीक है। तो क्या लिख देंगे, मैं कल पटना जाता रहूंगा। इसी वाक्य को कंटिन्यू करते हैं दोस्त, ताकि हमको समझना आसान हो जाए। मैं कल पटना जाता रहूंगा, अगर ऐसा कोई वाक्य रहे तो क्या लिखेंगे इसका, I will be going to Patna tomorrow, R O W, ठीक है। We will be going to Patna tomorrow, हम लोग कल पटना जाते रहेंगे, मतलब कल हम लोग स्टार्ट करेंगे किसी भी समय और it will be on till we reach Patna, हम लोग कंटिन्यू करेंगे इसको, ठीक है। इस तरह से हम लोग इसको यूज करेंगे दोस्त। फ्यूचर परफेक्ट मतलब कोई भी काम भविष्य में खत्म हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। परफेक्ट का मतलब क्या होता है, कोई भी काम का पूरी तरीके से खत्म हो जाना, ठीक है। मतलब कोई भी काम जो होगा फ्यूचर में, फ्यूचर में आने वाले समय में परफेक्ट हो जाएगा। जब उस तरह की बातों को हम लोग को एक्सप्रेस करना होता है तो we have to use this tense. In future that work should be finished, that work should be completed. ऐसा हम लोग जब बात करेंगे तब कैसे खत्म हो जाना चाहिए भैया, उसको यूज करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, चुकेगा, चुकेंगे, ऐसे करके हम लोग यूज करते हैं। इसका स्ट्रक्चर लिखते हैं सॉरी इसका स्ट्रक्चर तो हम लोग लिखे ही नहीं, subject plus shall will plus be plus V four plus object दोस्त। ये एक स्ट्रक्चर है हमारा इसका, इसका स्ट्रक्चर ये वाला था दोस्त। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, subject plus shall will plus have plus V three plus object. ठीक है दोस्त, इसका हम लोग यूज करेंगे। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, कल मैं पटना जा चुकूँगा। अब इसी वाक्य कंटिन्यू करते हैं ताकि आपको समझना आसान हो। मैं कल पटना जा चुकूँगा, अगर ऐसा रहे तो I will have plus, sorry have plus क्यों लिख रहे हैं, I have gone to Patna tomorrow. ठीक है दोस्त, ऐसे हम लोग लिखेंगे I will have gone to Patna tomorrow, कल मैं पटना जा चुकूँगा। और एक वाक्य और है जो, जो कि past, sorry future perfect continuous tense है, हम ऊपर में लिख रहे हैं, फिर आपको एक चीज हम समझाते हैं इसमें, आपको बहुत मजेदार चीज है। यहाँ पर थोड़ा सा लिखने का जगह बनाएंगे दोस्त, इसी में हम लोग थोड़ा सा हटाने की कोशिश करेंगे। आ, ठीक है, फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस Tense, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है दोस्त, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत मजा आएगा। Subject plus shall will plus have plus been plus V four plus object, ये इसका स्ट्रक्चर होता है दोस्त। आप इसको कैसे लिखेंगे, हम लोग सोमवार से स्कूल जाते रहेंगे, हम लोग सोमवार से स्कूल जाते रहेंगे। देखिए हम हिंदी भी लिख रहे हैं, हम लोग सोमवार से स्कूल जाते रहेंगे। ठीक है, तो इसको कैसे लिखेंगे इंग्लिश में, वी, अब यहाँ सेल विल में से कुछ भी आप लगा लीजिए, हम मान लेते हैं हम सेल लगा रहे हैं, shall have been going to school from Monday. अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, यहां पे बहुत सारा चीज ध्यान देने वाला है। आप बोलेंगे सर यहां पर सिंस मंडे क्यों नहीं लगा है? तो future tense में क्या होता है, फॉर के जगह पे तो फॉर लगाते हैं। Future tense में क्या होता है, फॉर के जगह पे तो फॉर लगाते हैं, और लेकिन सिंस के जगह पर क्या लगा देते हैं, फ्रॉम लगा देते हैं भैया। ये याद रखिएगा, ये future tense में होता है, फॉर के जगह फॉर ही लगाते हैं और सिंस के जगह पे हम लोग फ्रॉम का यूज कर लेते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, वेरी गुड। अब इसमें ध्यान देना है कि we shall have been going to school from Monday, तो यहां पर हम लोग शैल हैव बीन गोइंग लगाते हैं, मतलब फ्यूचर में वो काम कुछ हो जाएगा, कुछ कंटिन्यू रहेगा। दोस्त ये पूरे future tense में एक चीज ध्यान देना है, जैसे हम लोग सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट पढ़े थे दोस्त, याद है? उसमें क्या पढ़े थे? सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट में जब तक एक कंडीशन न लग जाए हम लोग परफेक्ट का यूज ना करें। क्यों? क्योंकि एक ही अर्थ से दोनों अर्थ निकल जाता है। मतलब सिंपल पास्ट का यूज करेंगे तो परफेक्ट का अगर सिंगल सेंटेंस है तो वही अर्थ निकलेगा, अगर जब तक कि उसमें कंडीशन ना लगा दिया जाए। जैसे हम लोग क्या पढ़े थे, डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था। जब तक हम एक कंडीशन नहीं लगाएंगे, दो काम का तुलना नहीं करेंगे, तब तक हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं। उसी तरह से यहां पर भी ध्यान देना है दोस्त, सेम चीज। देखिए हम आपको एक छोटी सी बातें हैं, सिंपल फ्यूचर और फ्यूचर परफेक्ट को एक बार कंपैरिजन कीजिए और इसको इसके साथ कंपैरिजन कीजिए भैया, एक बार यहां से कंपैरिजन कीजिए इसको, देखिए कितना मजा आएगा। मतलब सिंपल फ्यूचर और फ्यूचर परफेक्ट, मैं कल पटना जा चुकूंगा, मैं कल पटना जाऊंगा, मतलब कल मैं पटना पहुंच चुकूंगा। आप कैसे बोल सकते हैं जब ये काम फ्यूचर है तो आप कैसे बोल सकते हैं मैं पहुंच चुकूंगा? कल मैं पटना चला जाऊंगा, मैं पटना पहुंच जाऊंगा, आप ऐसे बोलेंगे ना, पहुंच चुकूंगा, कैसे पहुंच चुकूंगे? आपको इस बात का ध्यान रखना है कि यह काम फ्यूचर में होगा ना भैया, फ्यूचर में ना होगा। तो क्या हो जाता है कि आजकल हम लोग क्या करते हैं कि जो फ्यूचर परफेक्ट है ना, फ्यूचर परफेक्ट का यूज सिंपल फ्यूचर से हो जाता है। जैसे मैं कल शाम को पांच बजे तक पटना पहुंच चुकूंगा, हम्म, मैं कल शाम को पांच बजे तक पटना पहुंच जाऊंगा, दोनों के अर्थ में क्या अंतर है हमको बताइए। देखिए हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, मोटा मोटी एक अर्थ निकालने का कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग उसके अर्थ में भी डीप में नहीं घुस रहे, but we are just trying to find out the approximate meaning of the sentences, approximate meaning. तो आप क्या देखेंगे, दोनों सेंटेंस का जो अर्थ है अप्रोक्सीमेटली एक जैसा है।
कैसा है? अप्रोक्सीमेटली एक जैसा है, इसलिए हम लोग फ्यूचर परफेक्ट का यूज उतना ज्यादा नहीं करते हैं, उसके जगह पर हम लोग सिंपल फ्यूचर का यूज कर लेते हैं। अर्थ तो हमको उतना ही निकलना है दोस्त, क्लियर है? तो हम लोग आप जितना भी आप देखेंगे बुक्स वगैरह में लिखा हुआ, तो इसका यूज बहुत कम ही आपको देखने को मिलेगा फ्यूचर परफेक्ट। हम ऐसा नहीं बोले कि नहीं होता है, हम एक भी चीज नहीं बोल रहे हैं कि नहीं होता है, हम क्या बोल रहे हैं दोस्त, कम होता है। इसका यूज तो आपको पता ही है, बेतहाशा यूज होता है सिंपल फ्यूचर का। कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस दोनों में आप देखेंगे, मैं कल पटना जाता रहूंगा, अब मैं यहां खाली सोमवार हटा देंगे तो मैं स्कूल जाता रहूंगा, जहां हम लोग स्कूल जाते रहेंगे, दोनों सेंटेंस सेम है ना भैया, खाली सोमवार एक एक्स्ट्रा लग जाता है, टाइम लग जाता है। हम लोग चाहेंगे तो टाइम यहां पर भी लगा सकते हैं, टाइम लगा के हम लोग काम निकाल लेते हैं। आप जानते हैं हम लोग क्या सीखे अभी, फ्यूचर में टाइम होता है, future Tense के जगह पर अगर फ्यूचर का टाइम हम लोग यूज कर लें, कोई वर्ड लगा दें, तो that is easier for us to express the meaning of the sentence. तो उस तरह से हम लोग सेंटेंस का जो अर्थ है वो हम लोग निकाल लेते हैं। Is it clear? तो हम लोग क्या हो जाता है ना दोस्त कि सिंपल फ्यूचर फ्यूचर परफेक्ट की जगह पर यूज कर लेते हैं, सिंपल फ्यूचर तो यूज होता ही है, और फ्यूचर कंटिन्यूअस का यूज कर लेते हैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के जगह पर। तो हम लोग का दोनों काम यूज होता है, इसलिए इन दोनों का यूज कम होता है। एक दूसरा चीज ये है कि फ्यूचर में कोई भी काम परफेक्ट कैसे हो सकता है? अरे भैया कल हम मर गए तो, धरती का विनाश हो गया तो, कुछ हो गया तो, एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन सिर्फ अभी जो वर्तमान में हम जिंदा हैं उसकी हो सकती है, या जो बीत गया उसका हो सकता है। फ्यूचर का कोई एग्जैक्ट अर्थ नहीं निकल सकता दोस्त। तो जब फ्यूचर में कोई काम परफेक्ट हो ही नहीं सकता तो परफेक्ट और यहां पर फ्यूचर परफेक्ट कैसे संभव है? यहां पर परफेक्ट और यहां परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कैसे पॉसिबल है दोस्त? तो यहां पर भी एक थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क उठता है। अगर आप लॉजिकल सोचें तो आप एक अपने आप को कहीं ना कहीं somewhere you feel yourself कि हम कहीं पर अटक रहे हैं, ठीक है। तो इसको हटने के लिए क्या हो जाता है, हम लोग इसका यूज थोड़ा कम करते हैं। इसलिए हम लोग क्या है कि आजकल जो ग्रामेरियन है इसको टाइम लगा दिए हैं। इतना सारा कंफ्यूजन है ना, कंफ्यूजन को इतना ज्यादा क्रिएट करके क्या फायदा है? Why to live in that much confusion, better to escape it. इससे थोड़ा सा बचे ना, जितना हो सके कंफ्यूजन से दूर रहा जाए। तो हमको ऐसा लगता है कि इसका, इसका इस्तेमाल दोनों का बहुत कम होता है, इन दोनों का इस्तेमाल से मेरा सब काम हो जाता है दोस्त, तो बेटर है कि हम लोग इसका यूज ज़्यादा करें, ठीक है। तो ये सब थोड़ा सा चीज़ था, आप समझ गए कि हम लोग future Tense का पूरा क्लियर हो गया। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ेंगे दोस्त, जो क्वेश्चन के लिए हम लोग इतने दिनों से परेशान थे कि आखिर यही स्ट्रक्चर क्यों होता है, अगले वीडियो में सीखेंगे और बहुत ही ध्यान से सीखिएगा दोस्त। थोड़ा वो वीडियो लंबा होगा but that would be tremendous, fabulous. ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्त।